हेलो बच्चों, वेलकम बैक। तो देखिए, वेक्टर में काफ़ी सारी चीज़ें हमने बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीज़ें पढ़ चुकी पढ़ ली हैं। कुछ बहुत ही इनोवेटिव और इंफॉर्मेटिव ट्रिक्स जो हमारे क्वेश्चन को बहुत चुटकियों में सॉल्व करने में हेल्प करेंगे, वो भी हमने लास्ट लेक्चर में देखा। तो आइए बच्चों, अब आगे बढ़ते हुए वेक्टर में जो काफ़ी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से या एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है Scalar Product, या फिर हम इसको डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं। तो आइए उसके बारे में सीखते हैं। तो let's talk about scalar product. Scalar product या फिर इसको हम लोग डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं, ठीक है, डॉट प्रोडक्ट। होता क्या है ये? तो जैसे मान लीजिए आपके पास दो वेक्टर दिए हुए हैं, let us say we have two vectors A and B. तो ए, इसको रिप्रेजेंट हम कुछ ऐसे करते हैं ए डॉट बी से, ठीक है। और इसकी जो वैल्यू होती है ये हो जाती है हमारी mod of A into mod of B cos theta, जहां पे this theta is the angle between vectors, angle between vectors. तो देखिए, थोड़ी बात हम इस थीटा पे भी कर लेते हैं कि अगर मान लीजिए दो वेक्टर्स हमें दिए हुए हैं तो उनके बीच का एंगल हम कैसे डिसाइड करते हैं, है ना। तो जैसे मान लीजिए ये हमारे पास दो वेक्टर्स दिए हुए हैं और दोनों के टेल्स क्या हैं, कॉमन है, ठीक है, यानी दोनों का इनिशियल पॉइंट क्या है, सेम है। तो ये जो एंगल होगा ये इन दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल हो जाएगा थीटा, ठीक है। सपोज एक सिनेरियो ऐसा है कि जहां पे हमारे पास एक वेक्टर कुछ इस तरीके से दिया हुआ है और इसका हेड दूसरे वेक्टर के टेल से ज्वाइंट है कुछ इस तरीके से। तो ऐसे केस में हम दोनों के बीच का एंगल क्या बोलेंगे? क्या हम दोनों के बीच के एंगल को ये एंगल बोलेंगे? नहीं। यहां पे भी हमारा सिचुएशन कुछ ऐसा ही होगा कि हम कोशिश करते हैं कि दोनों वेक्टर्स के क्या हों, टेल जुड़े हुए हों और फिर एंगल हम उसके बीच में निकालेंगे। तो देखिए, जैसा कि हमने बात किया था कि जो हम वेक्टर पढ़ते हैं वो क्या होता है, फ्री वेक्टर होता है। तो फ्री वेक्टर होता है तो हम उसको क्या कर सकते हैं, प्लेन में कहीं भी मूव कर सकते हैं विदाउट चेंजिंग द प्रॉपर्टीज, है ना। तो हम इस वेक्टर को आगे उठा के लेते आए। अब ये जो एंगल होगा ना, ये हमारे बेसिकली दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल होगा। यानी कहने का मतलब ये हुआ यहाँ पे कि अगर ये वेक्टर आपके पास दिया हुआ है तो इन दोनों वेक्टर्स को, इन दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल निकालने के लिए आप इस वेक्टर को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दो और ये जो एंगल होगा ये दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल होगा, ठीक है। तो अगर आपके पास a डॉट बी निकालना हो तो a डॉट बी की वैल्यू हो जाएगी mod of a into mod of b cos of theta, where theta is the angle between vectors. ये चीज हम जानते हैं, ठीक है, ऑलराइट। यहां पे इसका ना ज्योमेट्रिकल एस्पेक्ट समझने की कोशिश करते हैं कि ये ज्योमेट्रिकली क्या रिप्रेजेंट करता है। तो let's talk about its geometrical interpretation. Geometrical interpretation, क्योंकि ज्योमेट्रिकली जो ये रिप्रेजेंट करता है ना, जो इसका इंटरप्रिटेशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ज्योमेट्रिकली ये क्या इंटरप्रेट करता है कि जैसे मान लीजिए हमारे पास सिचुएशन कुछ ऐसा है दो वेक्टर्स का, लेट अस से ये हमारे पास वेक्टर ए है और ये हमारे पास वेक्टर बी है और ये है इनके बीच का एंगल, है ना। तो ऑब्वियसली ये जो लेंथ होगा ये basically mod of vector B हो जाएगा। अच्छा, यहां से इसके हेड से अगर हम ए पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें कुछ इस तरीके से, ठीक है, तो बताइए ये डिस्टेंस कितना होगा आपका। तो ट्रायंगल है, ये इसका लेंथ है बी, ये एंगल है थीटा, तो ये लेंथ हो जाएगा mod of B cos theta, है ना, mod of B cos theta, ठीक है। अच्छा, ध्यान से देखिए, क्या मैं इसको, इस लेंथ को, जो यहां पे हमारे पास ये लेंथ आया है, ये इस वेक्टर का प्रोजेक्शन कह सकता हूं on the vector A. Projection, देखिए इस वर्ड को थोड़ा अच्छी तरीके से समझेंगे। कभी भी हम किसी का प्रोजेक्शन लेने की बात करते हैं, यानी क्या कह रहे हैं कि मान लीजिए यहां पे आपने एक टॉर्च जलाया, ठीक है, यहां पे आपने एक टॉर्च जलाया, तो इस वेक्टर का शैडो जो ए पे पड़ेगा, वो जो शैडो होगा ना, उसको हम प्रोजेक्शन कहते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली आप यहां पे अगर टॉर्च जलाइएगा, ठीक है, यहां पे अगर टॉर्च जलाइएगा तो इस वेक्टर का जो शैडो ए पे पड़ेगा वो यही वाला लेंथ होगा, ठीक है। तो यानी ये जो मॉड बी कॉस थीटा आया, ये और कुछ नहीं बल्कि this is projection of B on A, ये हो जाएगा। तो अब अगर हम ए डॉट बी के बारे में बात करें तो देखिए ए डॉट बी जो हमारी वैल्यू आई थी, vector A dot vector B, ये जो वैल्यू आई थी, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं मॉड ऑफ ए और mod of B cos theta मैंने साथ में लिख लिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया magnitude of A, magnitude of A, और ये जो मॉड बी कॉस थीटा हो गया, ये क्या हो गया हमारा, projection of B on A, है ना। सिमिलरली आप अदर वे राउंड भी कह सकते थे कि ए का प्रोजेक्शन अगर हम बी पे लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, मॉड ए कॉस थीटा। तो या तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो, या फिर दूसरा तरीका ये भी है कि आप इसको लिखो mod B into mod of A cos theta, है ना। And this will be basically magnitude of B Magnitude of B into projection of A on B, projection of vector A on vector B, है ना। तो ये होता है इसका ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन। तो यानी कहने का मतलब यहां से एक बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन और एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट हमारे पास आ गया। वो क्या कि कोई भी वेक्टर अगर मान लीजिए हमें दिया हुआ है, लेट अस से हमारे पास ये एक वेक्टर दिया हुआ है, let us say this vector is B, और यहां पे हमारे पास एक वेक्टर दिया हुआ है वेक्टर ए, है ना। तो इस वेक्टर बी का अगर वेक्टर ए पे प्रोजेक्शन निकालना हो, ठीक है, तो वो यहां से हम लिख सकते हैं this projection is nothing but where obviously इसको आप एक्सटेंड कर लीजिए, अगर इस वेक्टर को, इस वेक्टर को एक्सटेंड करके इधर लेके आइए और मानिए कि दोनों वेक्टर्स के बीच में ये जो एंगल है वो थीटा है, तो ये जो वैल्यू होगी ना आपकी, ये आपकी मॉड बी कॉस थीटा हो जाएगी, ठीक है, मॉड बी कॉस थीटा। यानी हम ये कह सकते हैं, देखिए सीखने वाली बात यहां पे क्या है, सीखने वाली बात यह है कि अगर हमें let us say projection of vector B on vector A निकालना हो, ऑन ए निकालना हो, तो ये वैल्यू हो जाएगी हमारी मॉड बी कॉस थीटा, ठीक है। अच्छा, अब हम यहां पे अगर मान लीजिए मॉड ए से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दें तो ये mod A mod B cos theta हो जाएगा और अपॉन मॉड ए हो जाएगा। अच्छा, आप न्यूमरेटर को आप ये समझ सकते हैं कि इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए डॉट बी लिख सकते हैं, तो this will be A dot B upon mod of A. सीखने को क्या मिला यहां से कि देखिए अगर बी का प्रोजेक्शन ए पे निकालना है, बी का प्रोजेक्शन ए पे निकालना है, तो आपका आंसर हो जाएगा A dot B upon mod A, यानी जिस पे प्रोजेक्शन निकालना है उसके मॉड्यूलस से डिवाइड कर दो आप डॉट प्रोडक्ट को, आपको आपका प्रोजेक्शन मिल जाएगा। सिमिलरली अगर मैं बोलूं कि projection of A on B, ठीक है, projection of vector A on vector B, तो ये क्या हो जाएगा, अब आप आंसर अपने से बता सकते हो, ए डॉट बी तो ऊपर में होगा ही न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर में क्या होगा, तो किस पे प्रोजेक्शन निकाल रहे हैं हम, वेक्टर बी पे, तो वेक्टर बी के मैग्नीट्यूड से आप डिवाइड कर दो, simple. So this will be your projection. अच्छा, जब प्रोजेक्शन की बात हो ही रही है तो एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं बताता हूं आपको।
वापस से ये पिक्चर ड्रॉ कर लेते हैं, यहाँ से समझना हमारे लिए काफी आसान हो जाएगा। देखिए, फिजिक्स में हमने ये बात पढ़ी थी कि किसी भी वेक्टर को हम दो कंपोनेंट्स में ब्रेक कर सकते हैं, है ना। तो अगर इस वेक्टर b को, लेट अस से इसको मैं वेक्टर b ही बोलता हूं, इस वेक्टर b का अगर हमें कंपोनेंट ब्रेक करना है तो ऑब्वियसली एक कंपोनेंट कुछ ये रहा होगा, है ना, और दूसरा कंपोनेंट परपेंडिकुलर टू ए कुछ ये रहा होगा, ठीक है। इस तरीके से हम वेक्टर b का कंपोनेंट ब्रेक कर सकते हैं, है ना। तो एक कंपोनेंट होगा अलोंग वेक्टर ए और एक कंपोनेंट होगा perpendicular to the vector A, ठीक है। अब कंपोनेंट कैसे निकालेंगे? तो देखिए, इसका प्रोजेक्शन हमें पता है, इसका प्रोजेक्शन क्या है, वेक्टर बी का वेक्टर ए पे प्रोजेक्शन जो आया था वो आया था mod of B cos theta, यही आया था प्रोजेक्शन। अब हमें मैग्नीट्यूड पता है इस वेक्टर का, मतलब इस वेक्टर का जो कंपोनेंट हम निकालने वाले हैं उसका मैग्नीट्यूड पता है, तो हमें बस इसको देना क्या है, डायरेक्शन। तो किसी भी मैग्नीट्यूड को अगर आपको डायरेक्शन देना है तो जिस डायरेक्शन में आ, उसके करस्पॉन्डिंग ये वेक्टर ए है उसके अगर यूनिट वेक्टर से मल्टीप्लाई कर दें तो अपना काम हो जाएगा, ठीक है। देखिए, इस वेक्टर ए के डायरेक्शन में एक यूनिट वेक्टर हमारा क्या होता है, ए कैप, और इसी डायरेक्शन में तो हमें अपना ये कंपोनेंट चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हम इस मैग्नीट्यूड में इस यूनिट वेक्टर को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, component of B along vector A. तो हम ये कह सकते हैं कि component of vector B along A, this is nothing but mod of B cos theta times A cap. और mod of B cos theta क्या है, projection of B on A, है ना। यानी ये हो जाएगा projection of B on A, हम क्या लिख सकते हैं, A dot B upon mod A, ठीक है, mod A times A cap. तो ये हो गया आपका component of B along A. अब बात आती है कि component of B perpendicular to A क्या होगा। तो जैसे मान लीजिए इसको मैं B1 बोल देता हूं और इसको मैं B2 बोल देता हूं। तो आपको ये बात समझ में आ रही है कि ये जो B1 vector plus B2 vector होगा ये खुद B vector के बराबर होगा, और B1 vector क्या है, component of B along A. तो क्या component of B perpendicular to A जो B2 है उसकी value vector B minus vector B1 हो जाएगी। यानी यहां से हम ये निकाल सकते हैं कि component of vector B perpendicular to vector A, ये आपका हो जाएगा vector B minus component of B along A which was A dot B upon mod A times A cap. तो ये आपका आंसर हो जाएगा component of B perpendicular to A. ठीक है, तो अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हमने पढ़ लिए। क्या डॉट प्रोडक्ट से हम क्या डिफाइन करते हैं? Projection of any vector on any other vector. Dot product से हम क्या डिफाइन करते हैं? Component of a vector along and perpendicular to a given vector, ये डिफाइन करते हैं। ठीक है, पर इसके अलावा भी कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो हमें जाननी चाहिए। तो आइए क्वेश्चन करने से पहले हम बात कर लेते हैं उन प्रॉपर्टीज की। तो let's talk about properties of dot product. Properties of dot product. देखिए सबसे पहला ऑब्जर्वेशन बिना आ, कुछ कंफ्यूजन के ये हम क्लियरली बता सकते हैं कि जो आउटपुट होगा इसका, डॉट प्रोडक्ट का, ए डॉट बी का जो आउटपुट होगा वो क्या होना चाहिए? Scalar, and that is why it is also called scalar product. ठीक है, तो ये बात हम ध्यान में रखेंगे। तो चलिए अब प्रॉपर्टीज पे बात करते हैं। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी ये हो जाती है इसकी कि ये जो डॉट प्रोडक्ट होता है ना वो कॉम्यूटेटिव होता है। कॉम्यूटेटिव कहने का मतलब कि अगर आपने ए डॉट बी लिखा है तो इसकी वैल्यू जो होगी वो भी आपका mod A mod B cos theta हो जाएगी, है ना। और बी डॉट ए भी लिखोगे तो भी वही वैल्यू होगी, क्योंकि ना मैग्नीट्यूड ऑफ ए चेंज हुआ यहाँ पे, ना मैग्नीट्यूड ऑफ बी चेंज हुआ, और ना ही एंगल बिटवीन वेक्टर चेंज हुआ। ठीक है, तो यानी हम ये कह सकते हैं कि A dot B is basically equal to B dot A. ठीक है, तो that means dot product is commutative. Second हमारे पास ये भी हो जाता है कि डॉट प्रोडक्ट हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव भी है, यानी कहने का मतलब कि अगर आपने A dot B plus C लिखा तो ये डॉट क्या होगा, बी और सी दोनों पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, यानी हम इसको लिख सकते हैं A dot B plus A dot C. ठीक है, तो डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूटिव हो जाता है। तीसरी प्रॉपर्टी, कभी भी वेक्टर्स के बीच में आपको एंगल निकालना हो तो याद करिए वेक्टर्स के बीच में कभी भी हम एंगल डिफाइन करते हैं तो वो जीरो से पाई के बीच में डिफाइन करते हैं।
ठीक है, जीरो से पाई के बीच में डिफाइन करते हैं। तो यानी या तो आपका एंगल जीरो से पाई बाई टू के बीच में हो सकता है या फिर आपका एंगल पाई बाई टू से पाई के बीच में हो सकता है। जीरो से पाई बाई टू यानी first quadrant, pi by two से पाई यानी सेकंड क्वाड्रेंट। तो जब भी आपको एंगल बिटवीन वेक्टर्स निकालना हो, ठीक है, एंगल बिटवीन वेक्टर्स, तो हम लोग हमेशा डॉट प्रोडक्ट यूज करते हैं। सो एंगल बिटवीन वेक्टर्स, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा इज इक्वल टू, सिंस याद करिए यहां से cos theta is equal to A dot B upon mod A mod B आता, तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, cos inverse of A dot B upon mod A mod B, ठीक है। तो जब भी हमें वेक्टर्स के बीच में एंगल निकालना होगा ना, हम लोग हमेशा डॉट प्रोडक्ट यूज करेंगे। आगे जाके हम देखेंगे कि वेक्टर प्रोडक्ट में भी हमारे पास साइन थीटा का टर्म आता है, लेकिन हम कभी भी वेक्टर प्रोडक्ट यूज नहीं करते, uh, to find angle between vectors. क्यों? क्योंकि वहां पे साइन थीटा आता है। अब साइन थीटा के साथ, साइन के साथ प्रॉब्लम यह है कि जीरो से पाई के बीच में वो हमेशा पॉजिटिव होगा, तो आपको पता ही नहीं चल पाएगा कि जो एंगल आपने निकाला है या साइन थीटा की वैल्यू लेटेस्ट से हाफ आई है, तो वो हाफ एंगल 30 डिग्री की वजह से है या फिर एंगल 150 डिग्री की वजह से, तो that will always confuse you. तो यहां पे क्लियर रहेगा कि एंगल बिटवीन वेक्टर्स अगर आपका जीरो से पाई बाई टू के बीच में है तो ये कॉस थीटा की वैल्यू जो होगी वो पॉजिटिव होगी, और एंगल बिटवीन वेक्टर्स अगर आपका पाई बाई टू से ज्यादा है तो कॉस थीटा की वैल्यू नेगेटिव होगी। यानी यहां से कुछ ऑब्जर्वेशंस हम ये लिख सकते हैं कि हमारे पास जो कॉस थीटा आएगा that will be A dot B upon mod of A B, ठीक है, A dot B upon mod of A upon into mod of B, ठीक है। अब अगर ये पॉजिटिव आया, अगर ये पॉजिटिव आया यानी थीटा आपका क्या है, acute, so theta will be acute angle. अगर ये जीरो आया तो यानी थीटा is equal to 90 degree, यानी कहने का मतलब this implies vector A is perpendicular to vector B. अब देखिए ये जो है ना A dot B is equal to, अगर ये जीरो हुआ है तो ऑब्वियसली ए डॉट बी की वैल्यू जीरो ही होगी। अब ए डॉट बी अगर जीरो हुआ ना तो ये नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन है to prove that two vectors are perpendicular. अगर दो नॉन जीरो वेक्टर्स हैं और उनका डॉट प्रोडक्ट अगर जीरो आता है तो यानी ये, आ, मतलब ये कंक्लूजन हम निकाल सकते हैं कि दोनों वेक्टर्स आपस में क्या हैं, परपेंडिकुलर हैं, ठीक है। और वाइस वर्सा, यानी कहने का मतलब कि अगर A is perpendicular to B तो A dot B for sure क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो दोनों तरफ से ये ये आपका वैलिड रहता है, यानी A dot B is equal to zero तो दोनों परपेंडिकुलर, दोनों परपेंडिकुलर तो A dot B zero, ठीक है, ओके। अब अगर ये लेस देन जीरो आ जाए तो लेस देन जीरो के लिए हमारे पास थीटा क्या हो जाता है, ऑब्ट्यूज। ऑब्ट्यूज कहने का मतलब कि अब दोनों वेक्टर्स के बीच का जो एंगल होगा वो 90 डिग्री से बड़ा होगा, ठीक है। तो ये बात हम ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रॉपर्टीज में। देखिए, अगर आपने a डॉट ए निकाला, किसी वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट उस वेक्टर के साथ ही निकाला, तो ये क्या हो जाएगा, mod of A into mod of A into cos theta. अब दो वेक्टर सेम ही हैं तो उनके बीच का एंगल क्या होगा, जीरो। तो यानी थीटा यहाँ पे क्या हो गया, जीरो, कॉस थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन, ठीक है। यानी यहाँ पे सिचुएशन ये हो गया कि जब भी आप a डॉट ए निकालोगे तो ये वैल्यू आपकी हो जाएगी mod of A whole square, ठीक है, mod of A whole square. अब इन दोनों ऑब्जर्वेशन से हम एक चीज तो कह सकते हैं कि हमें पता है कि x कोऑर्डिनेट के अलोंग जो यूनिट वेक्टर होता है उसको i, हम लोग अगर कोऑर्डिनेट एक्सिस अपना बनाते हैं तो लेट अस से ये x कोऑर्डिनेट है, ये y कोऑर्डिनेट है और ये z कोऑर्डिनेट है, तो इसके अलोंग का यूनिट वेक्टर हमारा i कैप से रिप्रेजेंट होता है, इसके अलोंग z j कैप और इसके अलोंग k कैप से। तो ये वाले ये वाली प्रॉपर्टी से आपको ये बात क्लियर हो जाएगी कि ये जो i डॉट आई होगा या फिर j डॉट j होगा या फिर k डॉट k होगा, इसकी वैल्यू क्या हो जानी चाहिए हमारी, वन हो जानी चाहिए। और इस वाली प्रॉपर्टी से आपको क्लियर हो जाएगा कि i डॉट j है ना, या फिर j डॉट k या फिर k डॉट i, ये वैल्यूज हमेशा क्या होंगी, जीरो होंगी, क्योंकि ये सारे आपस में क्या हैं, परपेंडिकुलर हैं, ठीक है। यानी यहीं से अगर आप ये देखिए कि अगर एक वेक्टर ए को हमने रिप्रेजेंट किया कंपोनेंट्स में से a one i plus a two j plus a three k, और दूसरा वेक्टर बी को हमने रिप्रेजेंट किया कंपोनेंट्स में b one i plus b two j and plus b three k, तो कंपोनेंट्स के फॉर्म में अगर इनका हम डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो ये ए डॉट बी जो हमारा बनेगा ये हो जाएगा, देखिए आई का आई के साथ डॉट प्रोडक्ट, ठीक है, तो वो वैल्यू वन हो जाएगी, तो यानी ये हो गया a one b one, I के साथ, आई का जे के साथ जीरो, आई का के के साथ जीरो। तो यानी अब देखिएगा फाइनली तो आपके पास कुछ नहीं, रिजल्ट जो आएगा वो एक्स कंपोनेंट्स का प्रोडक्ट प्लस वाई कंपोनेंट्स का प्रोडक्ट यानी A two B two and plus Z components का प्रोडक्ट यानी ए थ्री बी थ्री, ये वैल्यू हो जाती है। जब भी हम डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं दो वेक्टर्स का तो उनके एक्स कंपोनेंट्स का प्रोडक्ट प्लस उनके वाई कंपोनेंट्स का प्रोडक्ट प्लस उनके जेड कंपोनेंट्स का प्रोडक्ट, ये हमारी डॉट प्रोडक्ट की वैल्यू हो जाती है, ठीक है।
ऑलराइट, कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट्स अगर हम देखना चाहें तो हम यहाँ से देख सकते हैं कैसे। तो देखिए, अगर आपके पास mod of A plus B whole square निकालना हो तो ये क्या हो जाएगा, mod of A whole square है ना, तो अभी हमने देखा था कि mod of A whole square A dot A हो जाता है, तो इसको हम लिख सकते हैं A plus B dot A plus B, है ना। अब देखिए इसको सिंप्लीफाई करें आप तो ए डॉट ए, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूटिव होता है, तो ए डॉट ए यानी mod of A square plus A dot B and plus B dot A, और हमें पता है कि डॉट प्रोडक्ट कॉम्यूटेटिव होता है तो twice of A dot B हो जाएगा and plus B dot B यानी मॉड ऑफ बी स्क्वायर। तो mod of A plus B whole square हो जाता है आपका मॉड ऑफ ए स्क्वायर। हम इसको अरेंज करके इस तरीके से लिख लेते हैं, mod of A square plus mod of B square and plus twice A dot B, ठीक है। अब अगर यहाँ पे माइनस हुआ तो यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस हो जाएगा और यहाँ माइनस हो जाएगा। यानी आप अगर mod of A minus B whole square लिखते हो तो आंसर हो जाएगा mod of A square plus mod of B square minus twice A dot B, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे कुछ रिजल्ट्स अगर हम यहाँ से निकालना चाहें तो अगर मान लीजिए कभी हमारे पास दिया हुआ है कि mod of A plus B whole square is equal to mod of A square plus mod of B square, ठीक है, तो इससे हम क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं। मान लीजिए ये हमारे पास इफ दिया हुआ है, if mod of A plus B whole square is equal to mod of A square plus mod of B square, तो यहाँ से क्या कंक्लूजन निकलेगा, तो कंपेयर करते हैं यहाँ पे mod of A plus B whole square हमारे पास था mod A square plus mod B square plus twice A dot B, यानी यहाँ से कंक्लूजन ये निकलेगा कि ये ए डॉट बी हमारा जीरो रहा होगा, so this A dot B is equal to zero, और ए डॉट बी अगर जीरो होता है तो बताइए बच्चों हमने अभी अभी क्या रिजल्ट देखा यहाँ से, तो ये देखा कि ये ए और बी आपस में क्या हो जाएँगे, परपेंडिकुलर हो जाएँगे, है ना। फिर अगला रिजल्ट अगर हम देखें, सो let us से हमारे पास mod of A plus B is equal to mod of A plus mod of B आ जाए, तो फिर क्या कह सकते हैं, तो देखिए दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं एक बार, लेट्स स्क्वायर दिस। अगर आप स्क्वायर करिएगा तो mod of A plus mod of B square जो आएगा, ये आ गया mod of A square plus mod of B square plus twice mod A mod B, है ना। अच्छा, यहाँ पे कॉस थीटा, यहाँ पे ये जो वैल्यू थी ये ए डॉट बी के बदले में हम twice mod A mod B cos theta लिख सकते थे। अगर इसके साथ कंपेयर किया हमने तो यानी ऑब्वियसली ये कॉस थीटा की वैल्यू क्या रही होगी, वन रही होगी। तो यानी यहाँ से कंक्लूजन ये निकल गया हमारे पास, जो कंक्लूजन निकलेगा इस रिजल्ट से वो ये निकलेगा कि आपके पास कॉस थीटा की वैल्यू क्या रही होगी, वन, और कॉस थीटा अगर वन रहा होगा तो थीटा क्या रहा होगा, जीरो। ठीक है, थीटा जीरो रहा होगा यानी A is parallel to B. ठीक है, ए क्या हो जाएगा, पैरेलल पे, पैरेलल टू बी, यानी A and B are like vectors. यहाँ पे पैरेलल का कंडीशन देखिए दो मीनिंग हो जाता है। कोलिनियर में हमने बात करी थी कि लाइक और अनलाइक दोनों ही आपस में क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। लाइक वेक्टर्स के बीच में एंगल जीरो होता है, अनलाइक वेक्टर्स के बीच में एंगल पाई होता है। लेकिन यहाँ पे हमारा एंगल जीरो आ रहा है तो हम ये कह सकते हैं कि A and B are like vectors, A and B are like vectors. ठीक है, तो यहाँ से ये हमारा कंक्लूजन हो जाएगा। क्लियर? यहां से तीसरा अगर हम देखें कि अगर मान लीजिए चार तीन वेक्टर्स अगर आपके पास दे दिए दे दिए जाए, यानी mod of A plus B plus C whole square, तो वही चीज है, A plus B plus C dot A plus B plus C हो जाएगा, है ना, A plus B plus C dot A plus B plus C. और अगर आप इसको सिंप्लीफाई करें तो ये वैल्यू कुछ आ जाएगी आपकी mod of A square plus mod of B square plus mod of C square plus twice A dot B plus twice B dot C plus twice C dot A, है ना। तो ये हमारी वैल्यू आ जाएगी। तो बच्चों इस वीडियो में हमने Scalar Product या डॉट प्रोडक्ट के थियरी देखी, उसके कॉन्सेप्ट्स समझे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग उस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करेंगे ताकि ये जो कॉन्सेप्ट हमने सीखे हैं ये पूरी तरीके से सॉलिडिफाई हो जाए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।